नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Vidhyamantra यूट्यूब चैनल पे। मैं चंचल कुमार को बताऊंगा कि विगत शुक्रवार को सचिवालय में क्या कुछ हुआ और क्या कुछ चल रहा है सचिवालय के अंदर, इन सब की जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं या पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे Vidhyamantra चैनल को नीचे दिए गए रेड कलर के बटन को दबाकर प्रेस कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नीचे दिए गए बेल आइकन यानी घंटे के सिंबल को दबा के उसको दबा दीजिए ताकि आगे से हम जितनी वीडियो अपलोड करें यूट्यूब पे उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं आज इस वीडियो को। दोस्तों, जैसे कि पता कि बिहार में शिक्षक बहाली आए दिन एक चर्चा का विषय बना हुआ रहता है, क्योंकि इसके पीछे इतने सारे पेच हैं जिसको लेकर ये बिहार का जो शिक्षक बहाली इतना बड़ा एक मुद्दा बन चुका है, जो कि आम अभ्यर्थियों के बीच एक चर्चा का विषय रहता है। वो अक्सर इस बात पर डिस्कशन करते हैं कि आवेदन कब से होगा या फिर क्या कुछ चल रहा है सचिवालय के अंदर, सरकार की क्या कुछ मंशा है, क्या तिथि फिर से विस्तारित होगा, सब बातें उनके मन में आती है और आई भी क्यों ना, क्योंकि वो लोग लगभग 2011 से 17 से इंतज़ार करते आ रहे हैं कि बहाली कब होगी, कब कब हमें बिहार में शिक्षक बनने का मौका मिलेगा। और उनकी इंतज़ार की घड़ियाँ बहुत बढ़ती जाती हैं, जिसके पीछे सबसे बड़ा कारण है यहाँ के अधिकारियों की लापरवाही, साथ ही जिलों के द्वारा रिक्तियों को ना भेजना। सबसे बड़ी बात मैं आपको बता देता हूँ कि जो शुक्रवार के दिन सचिवालय में कुछ अभ्यर्थी गए थे, उनकी मुलाकात जो आर के महाजन से हुई थी और इसी दिन आर के महाजन दो बात स्पष्ट कह दी थी। एक बात तो N I S D El pass अभ्यर्थियों का था कि आपको हम बिहार शिक्षक बहाली में शामिल नहीं करेंगे क्योंकि आपका जो कोर्स है वो 18 महीने का है और इसके लिए हमें एनसीटी से मंजूरी मिल चुकी है, एनसीटी का पत्र आ चुका है कि उन्होंने भी इस बात को स्वीकृत किया है कि NIOS D.EL.ED का कोर्स 18 महीने का है, ये सेवारत प्रशिक्षित शिक्षकों के लिए था। दूसरी बात, जब टीटी पास अभ्यर्थी जो कि रेगुलर बीएड या डीएड वाले उनसे मिलने गए कि सर आखिर बहाली में विलंब क्यों हो रहा है, कब तक इस पे रोस्टर आएगा, कब तक इसका मतलब आवेदन शुरू होगा, या फिर हम यूँ कहें कि जो आपका विज्ञापन का जो आपका प्रोसेस है वो अभी तक आ नहीं रहा जिलों, जिलों के द्वारा, कहाँ लापरवाही बरती जा रही है। तो इन सब पॉइंट पे क्या कुछ आर के महाजन ने और क्या कुछ हुआ सचिवालय में, मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहला पॉइंट है, आर के महाजन has said it's formality of recruitment, यानी कि आर के महाजन ने साफ साफ कहा टीटी पास अभ्यर्थियों से कि ये सिर्फ फॉर्मेलिटी है, औपचारिकता आपकी बहाली करना, हम लोग आपकी बहाली करने नहीं जा रहे थे। आप ध्यान से सुनिए, आर के महाजन ने कहा कि हम लोग आपकी बहाली करने नहीं जा रहे थे, हमारा मूड बहाली लाने का बिल्कुल नहीं था। वो तो नीतीश कुमार जी ने हमको आदेश दे दिया कि प्रारंभिक विद्यालयों में कक्षा ए से आठ तक में भी बहाली करो, तो हम उनकी बात को मानकर बहाली कर रहे हैं, वरना हमारी इच्छा बहाली करने की नहीं थी, हमारे पास पर्याप्त मात्रा में शिक्षा थे, शिक्षक थे। तो आप उनसे ये पूछना आर के महाजन जी से, सर पैसा अपने घर से दोगे इन अभ्यर्थियों को क्या?
या नीतीश कुमार जी अपने जेब से पैसे देंगे? ये पैसा जनता का टैक्स का पैसा है, उनसे इनको सैलरी मिलेगी, ये खुद टैक्स पे करते हैं, वही पैसा आप इनको रिफंड में सैलरी के तौर पे देंगे। तो अब बहाली करने की बात कहाँ से आ गई? आप सुप्रीम कोर्ट में बात कह के आते हैं कि मैं लगभग बिहार में दो लाख शिक्षक की बहाली करनी है, इसलिए हम इनको equal pay for equal work, समान काम समान वेतन नहीं दे सकते, और वहाँ पर खुद एक एफिडेविट दे के आते हैं। तो ऐसा ही कुछ कार के महाजन की फॉर्मेलिटी है। खैर छोड़िए, समय बताएगा फॉर्मेलिटी क्या है नहीं है। अभ्यर्थी का अगर सब्र का बांध टूटेगा तो अधिकारी भी इस लपेटे में आएंगे। अगला पॉइंट है, many districts has made clearance on vacancies, यानी कि बहुत से जिलों में रिक्तियों को लेकर क्लियरेंस हो चुका है। इससे पहले भी जब हमारा आवेदन 26 अगस्त होना था, उससे पहले भी जो है कई सारे जिलों में, लगभग 25 जिलों में जो है रोस्टर का क्लियरेंस हो चुका था। तेरह जिले ऐसे थे जहाँ पे इसका क्लियरेंस नहीं हुआ था, लेकिन शिक्षा विभाग ने ये नहीं बताया कि कौन से ऐसे जिले जहाँ पे क्लियरेंस नहीं हो पाया है, क्योंकि उस बात को छुपा के रख रहा था ताकि इस बात को हम डिस्क्लोज ना करें। लेकिन बहुत से जिलों में इसका क्लियरेंस हो चुका है। साथ ही बहुत से अभ्यर्थी बहुत ही मेहनत कर रहे हैं, जैसे आप स्क्रीन पे इनको देख रहे हैं, मधुबनी जिला से या फिर दरभंगा दरभंगा से, सहरसा से, खगड़िया से और सीतामढ़ी से या अन्य जिले से काफ़ी अभ्यर्थी मेहनत कर रहे हैं, इसलिए कि उस जिलों से रिक्तियों का समेकन जल्द किया जाए और जल्दी रोस्टर का प्रकाशन किया जाए। तो काफ़ी मेहनत करते हैं। अगर ऐसा मेहनत हर जिले में अभ्यर्थी करे तो मैं मानता हूं कि बहुत जल्द रोस्टर आ जाएगा, क्योंकि उन पर दबाव प्रेशर बनेगा। लेकिन बहुत से अभ्यर्थी तो घर बैठे न्यूज़ ले, लेने के लिए बैठे रहते हैं और अक्सर देखते हैं कि कोई तो हमारे लिए काम करे, हम नहीं जाएंगे तो क्या, कुछ तो लोग काम करिए ना। तो ये एक मेंटलिटी जो है ना, इससे थोड़ा सा मैं मानता हूँ कि उनको बढ़ावा मिलता है ऑफिसर्स को, जिस वजह से सोचते हैं कि हम जो मर्जी होकर हमें यहाँ पूछने वाला है ही कौन। तो अगर अगर हम लोग सजग रहेंगे, अवेयर होंगे, तो हमें पूरा विश्वास है कि रोस्टर बहुत जल्द आ जाएगा हमारा। तो आप लोग भी अवेयर रहिए और जब भी कभी आपको बोला जाए अपने मन से आप लगातार अपने जिला जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय डीएम से मिलते रहिए कि सर क्या हुआ रोस्टर पे, क्या कुछ चल रहा है, आगे बढ़ा ही नहीं बढ़ा, कब तक आएगा, ताकि उनको ये लगे कि अभ्यर्थी इस चीज़ को लेकर काफ़ी व्याकुल है, उन्हें निराशा इस चीज़ को लेकर और उनमें प्रेशर अपनी इस चीज़ का, ताकि वो जल्द से जल्द रोस्टर का प्रकाशन करे। बाकी कुछ लोग सचिवालय पे भी प्रेशर बनाने का काम कर रहे हैं। तो अगला पॉइंट यहाँ पे है कि N I S is eighteen month course clarifies Bihar government and N C T they can not participate in recruitment, यानी कि N I S D El Ed अठारह महीने का कोर्स है, इसका जवाब एन सी टी ने सचिवालय में आर के महाजन को दिया। उस साफ साफ कहा कि ये अठारह महीने का कोर्स है और इस कोर्स से जो भी पास अभ्यर्थी हैं, चाहे वो सीटेट पास ही क्यों ना हो, वो लोग आवेदन नहीं कर पाएंगे। और इस बात को लेकर जब आर के महाजन से NIOS के अभ्यर्थी मिले तो उन्होंने साफ साफ कह दिया कि we can not do anything, हम कुछ भी नहीं कर सकते, I am so sorry, हम आपको बहाली में शामिल नहीं कर सकते। ऐसा ही कुछ स्टेटमेंट था आर के महाजन का NIOS D.EL.ED अभ्यर्थियों के प्रति। तो यानी कि उनको साफ साफ लेने से बिहार सरकार मना कर दी है जब से उनको एनसीटी का पत्र मिला है।
अगला है रोस्टर में be published on thirteen to eighteen September. अगर सब कुछ सही रहा, अगर सभी जिलों से रिक्तियां का समेकन होगा, रोस्टर बनाने में जो अधिकारी सही से काम करेंगे, तो मैं मानता हूं कि तेरह तारीख तक आपका बहाली का रोस्टर आ जाएगा। तेरह से अठारह भी हो सकता है, बिल्कुल आ जाएगा। अगर वो मेहनत करेंगे, ईमानदारी से अपने काम में लगेंगे तो आपका बहाली का रोस्टर आ जाएगा। लेकिन मैं इसको कंफर्म नहीं कहूँगा, हंड्रेड परसेंट नहीं कहूँगा कि आ ही जाएगा, नाइन्टी नाइन परसेंट कहूँगा कि आ जाएगा। एक परसेंट, एक परसेंट की बात मैं कह रहा हूँ, अगर इन लोगों की लापरवाही ऐसी ही रही तो फिर परिवर्तन तिथि में हो सकता है। बाकी सब कुछ ठीक रहा, वो ईमानदारी से काम करेंगे, समय से काम करेंगे और उन पर दबाव बनेगा, तो मेरा मानना है कि इस बार तिथि नहीं बढ़ेगी। अगला क्वेश्चन है, रेगुलर डीएलएड और BEd candidates will go high court against NIOS DElEd, यानी कि जिन्होंने रेगुलर किया है डीएलएड या फिर बीएड, उनका कहना है कि अगर NIOS candidates high court Patna जाती हैं इस चीज़ को लेकर कि हमारा कोर्स दो साल का है, इसको अठारह महीने का वैसे ही सरकार या एनसीटी बोल रही है, तो इनके अगेंस्ट जो बीएड वाले अभ्यर्थी ने पूरा मन बना लिया कि इनको हम कोर्ट में सही से करारा जवाब देंगे। ऐसी कुछ हमें सूत्रों से जानकारी मिल रही है कि ये लोग भी हाई कोर्ट अवश्य जाएंगे NIOS के खिलाफ। अगर वो लोग हाई कोर्ट जाते हैं तो वो साफ-साफ कहेंगे कि इन्होंने सबसे पहले जो है गलत तरीके से सीटेट का फॉर्म भरा, क्योंकि जब हम सीटेट का फॉर्म भरते हैं वहाँ पे दो तीन ऑप्शंस रहते हैं कि fifty percent with twelfth with diploma with two year या fifty percent with graduation with BEd, तो वहाँ पे NIOS का कहीं जिक्र ही नहीं था। तो उनका कहना है कि इन्होंने अदर ऑप्शन सेलेक्ट कर दिया जहाँ पे NIOS का जिक्र नहीं था। वो एटीन्थ मंथ का कोर्स था जो कि आज के पेपर में भी आया, हिंदुस्तान के आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि उन्होंने साफ-साफ इस बात को एक्सेप्ट किया कि जिन्होंने NIOS D.EL.ED किया वो सीटेट देने के योग्य नहीं है। अगर उन्होंने सीटेट दिया भी तो उनका सीटेट इनवैलिड है, अयोग्य माना जाएगा, क्योंकि वो अठारह महीने के कोर्स हैं। सीटेट या किसी स्टेट का टीटी देने के लिए कम से कम दो साल का डिप्लोमा होना जरूरी है। तो ऐसा कहना है ये रेगुलर वाले बीएड कैंडिडेट्स का कि अगर वो ऐसे कुछ करते हैं तो हम उनके खिलाफ ये सारी बातें कोर्ट को बताएंगे कि उन्होंने गलत तरीके से सीटेट पास किया है। साथ ही जो है इन्होंने गलत जानकारी सीबीएसई को दी और सीबीएसई भी NIOS को सीटेट में बैठने का मौका नहीं देती। इसका जवाब आरटीआई से लोग पता भी कर सकते हैं। तो ये सारी पॉइंट थी। इसके अलावा अगला पॉइंट है कि NIOS DElEd candidates can not appear in any TET examination, यानी कि जो NIOS के अभ्यर्थी हैं वो किसी भी स्टेट के टी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट में अपीयर नहीं हो सकते, उसमें भाग नहीं ले सकते, उसका एग्ज़ाम नहीं दे सकते, क्योंकि अगर वो अट्ठारह महीने का कोर्स एनसीटी मान रही है, ऐसा मैंने अपनी तरफ से बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ, ये एनसीटी बोल रही है, उसके भी पे मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो आज के पेपर में बात है उसके भी पे हमको बता रहा हूँ, क्योंकि किसी भी स्टेट के एग्जाम्स में टीटी में नहीं बैठ सकते। उनका कहना था, कहना एनसीटी का या फिर जो और भी डिपार्टमेंट है कि ये बस सेवारत प्रशिक्षण कोर्स मात्र था, इसलिए था कि जितने भी NIOS D.EL.ED पास अभ्यर्थी हैं उनको प्रशिक्षण दिया जा सके और 31 मार्च 2019 से पहले सबको प्रशिक्षित किया जा सके और जो प्रशिक्षित नहीं होंगे उनको तत्काल प्रभाव से सेवा से मुक्त कर दिया जाए, ऐसा ऑर्डर था। लेकिन इसके बाद इनको एचआरडी मिनिस्टर से कुछ रिलीफ मिला कि इसको बढ़ा कर उन्होंने 31 अक्टूबर 2019 कर दिया, यानी कि अब जो भी 31 अक्टूबर 2019 से पहले प्रशिक्षित नहीं होंगे उनको प्राइवेट या गवर्नमेंट स्कूल से उनका उनका सेवा मुक्त कर दिया जाएगा, उनको बाहर कर दिया जाएगा। और उनका ये कहना है कि हमने बस इनको प्रशिक्षित करने के लिए NIOS का स्कीम लाया था, ना कि किसी आवेदन में बहाल करने के लिए। ऐसा एनसीटी कह रही है लेटर में, जिस जिसके तौर पे बिहार सरकार ने मना कर दिया इनको बहाली में लेने से। हालांकि मुझे सूत्रों से पता जानकारी है कि NIOS कैंडिडेट्स ने एक एक हज़ार रुपये पर हेड कलेक्शन भी शुरू करना शुरू कर दिया, पैसों का चंदा लेना शुरू कर दिया है और भी कुछ दिनों में पटना हाईकोर्ट में केस फाइल करने वाले हैं। लेकिन उनके खिलाफ ये रेगुलर वाले भी जाने के मूड में हैं कि हम NIOS के खिलाफ हाई कोर्ट जाएंगे, क्योंकि उनका कहना है कि इन्होंने गलत तरीके से गलत जानकारी देके सीटेट पास किया, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, इनका कोर्स 18 महीने का है तो ये बहाल कैसे हो सकते हैं। तीसरा पॉइंट, ये सेवारत प्रशिक्षण कोर्स था मात्र, ना कि बहाली में आवेदन देने का कोर्स था। थर्ड पॉइंट, किसी भी राज्य की सरकारी नौकरी में अभी तक NIOS को शामिल नहीं किया गया है। हालांकि रिजल्ट इनका भी आया है तो इसके बाद भी जितने बहाली आई है, जैसे दिल्ली में आई है अभी डीएसएसबी की, वहाँ भी इनको नहीं लिया जा रहा है। सेकंड पॉइंट है कि अभी हरियाणा में आई, वहाँ भी नहीं लिया जा रहा है। तो इनका ये कुछ पॉइंट है जिसको लेके कोर्ट जाएंगे और ये कहेंगे कि इनका NIOS को ना लिया जाए। दोस्तों ये सारी न्यूज़ थी और मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कोई बात मैं आपको अपनी तरफ से नहीं बोल रहा हूँ, जो ग्राउंड लेवल की न्यूज़ होती है, जो सचिवालय में चल रही है, जो आए दिन एक आम चर्चा के विषय में आपको बता रहा हूँ। और मैं कहता हूँ कि हर अभ्यर्थी को अपने अलग अलग मेरे राइट्स का वायलेशन हो रहा है, मेरे अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, तो वो कोर्ट जा सकता है। लेकिन हाँ, कोर्ट भी लॉजिकल फैक्ट देखती है। मैं आपसे कह रहा हूँ कोर्ट सबूतों पे चलती है। अगर आपका सबूत हैं, एविडेंस हैं, तो कोर्ट को आप कन्विंस कर सकते हैं, अपने पक्ष में फैसला ले सकते हैं। अगर आपका सबूत नहीं है, आप कितना पे नाक रगड़िएगा, कोर्ट आपकी बात को नहीं मानेगी, सीरीज आपका केस रिजेक्ट कर देगी। चाहे आपका रेगुलर बीएड वाला मुद्दा हो, चाहे NIOS वाला मुद्दा हो, किसी बात पे कोर्ट को सबूत देना होगा। लेकिन सबूत तो यहाँ पे साफ साफ है कि जब एनसीटी ने मना ही कर दिया इनको कि अठारह महीने का कोर्स है और बिहार सरकार ने मना कर दिया, तो इनके लिए मुसीबत बहुत बड़ी सामने नज़र आ रही है NIOS अभ्यर्थियों के पास। हालांकि इनको निराश होने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। अगर ये प्रयास करें तो एमएचआरडी मिनिस्टर से तो इनका कुछ संज्ञान इस पर वो ले सकते हैं, अदरवाइज़ अब इनका मामला पूरी तरीके से बंद होता दिखाई दे रहा है NIOS का। दोस्तों फिलहाल इतना ही, उम्मीद करूँगा वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you.